बिभिन परिछाओं में इस्पोर्ट जीके से कुछ क्वेसन पूछे जाते हैं तो आज की इस वीडियो में हम इस्पोर्ट जीके के लगभग टाप 35 क्वेसन लेके आ रहे हैं जो कि आपके बिभिन परिछाओं में पूछे जा चुके हैं होंगे और ये वीडियो हिंदी बासा में होगी सब्सक्राइब करिए इस टेडी फर जवाफ चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए सुरू करते हैं ये वीडियो उससे पहले आप इस वीडियो को कर दीजे तो यहाँ पर जो भी कोईशन होंगे वन लाइनर होंगे यहाँ पर देखिए पहला कोईशियो क्रिकेट में आप बैट देखते हैं जिसे की मतलब खेला जाता है इसकी एक फिक्स लंबाई होती है ऐसा नहीं है कि मतलब आप किसी भी लंबाई के बल्ले से इसका प्रियोग कर सकते है तो यहाँ पर जो बल्ला होता है क्रिकेट में इसकी जो लंबाई हो सकती है अधिक्तम 38 इंच हो सकती है आगे बढ़ें तो अगला कोईशन है कि सुदीर्मन कप किस खेल से सम्बंदित है तो देखिए इस तरह के जो भी प्रशन है परिच्छा में अकसर कई बार पूछे गए है पूछा जाता है कि जो रणड़ी कप होता है या फिर ट्रापी होती है ये किस खेल से सम्बंदित होता है तो अगर रणड़ी पूछा जाए तो ये क्रिकेट से होता है और उसी तरह अगर सुधीरमन कब पूछा जाए तो ये होता है बैड मिंटल से अब आपके लिए एक सवाल है आप भारत के किसी एक बड़े बैड मिंटल खिलाड़ी का नाम हमें कमेंट करके बताईए अभी कमेंट सक्षन में आपको अपना उत्तर कमेंट करके बताना होगा आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि साल्ट लेक इस्टेडियम कहां परिस्तित है साल्ट लेक इस्टेडियम तो ये इस्टेडियम है कुलकत्ता में कुलकत्ता याने की पच्छिम बंगाल में आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि उलम्पिक मसाल जलाने की प्रथा किस साल से शुरू हुई देखे जब किसी भी देश में उलम्पिक गेम होना होता है तो आप एक उलम्पिक मसाल जलाने की प्रथा है कहा जाता है कि इस मसाल को सूर्य के किड़ों से जलाया जाता है तो उलम्पिक में जो ये प्रफा सुरू की गई मसाल जलाने की ये कब से सुरू की गई तो ये सुरू की गई है 1928 बीसे यहाँ पर एक क्वेश्चन हम अभी कवर कर चुके हैं बारती ओलंपिक परसद के स्थापना कब होती है तो यह होती है 1924 में और मसाल जलाने की परता कब शुरुए तो 1928 में आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि भारत देश में पहली बार राष्ट मंडल खेलों में भाग कि साल लिया था तो देखिए यह है राष्ट मंडल खेल तो यहाँ पर बारत ने सबसे पहली बार भाग लिया था 1934 में दरसल उस समय यह अजादी के पहली की बात हो रही ह तो वहाँ पर भी भारत ने भाग लिया था पहली बार राष्ट मंडल खेल में और यह था सन 1934 अगला कोश्चन की ACI खेल की सुरुवाद कब और कहां से की गई तो देखिए ACI खेल की सुरुवाद भारत से ही हुई है और जब भारत अजाद हो जाता है तभी उसी के अगले साल ACI खेल की सुरुवाद की गई और यह सुरुवाद की गई थी नई दिल्ली से और अगर आ पर देख सकते हैं कि पांच चल्ले हैं एक दो तीन चार और पांच तो ये भी जो भी ये पांच चल्ले हैं ये पांच महाधिपों को बताते हैं और इनका जो कलर है सबका अलग अलग प्रतीक भी है आगे बढ़ें तो अगला कोशन है कि एवरेष्ट की चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौंध है तो सबसे कम उम्र की पूछा जाए और ये भी पूछा जाए कियो रेष्ट की चोटी पर बताना है आपको तो ये हैं डी की डोलमा आगे बढ़ें तो अगला कोशन है कि वर्स 2017 राष्टी आइस स्केटिंग चेंपियंशिप की पहली बार रणजी ट्राफी का किताब जीतने वाली कौन सित्तीम थी तो देखें रणजी ट्राफी मतलब किये क्रिकेट से है और जो पहली बार रणजी ट्राफी का किताब जीता ये था गुजरात यहां पर जो स्टेट लेबल के क्रिकेट मैच खेले जाते हैं तो लेबल पे या पिदि स्टेट लेबल पे भी कराया जाता है तो जहां कहीं भी ये दोड़ होती है वहाँ पे इसकी दूरी रखनी होती है 42.195 किलोमेटर मतलब की लगभग लगभग 42 किलोमेटर आगे बढ़ें तो अगला कोश्चान है कि एजरा कप किस खेल से संबंदित है एजरा कप जैसे कि आपने देखा सुधिर्मन कप को जो की बैड मेंटल से था इसी तरह एजरा कप है किस से तो पोलो से आगे बढ़े तो अगला क्वेशन है कि ओलंपिक खेलों का टीवी पर प्रसारण किस साल सुरू किया गया तो अगर टीवी की बात की जाए तो ये सुरू किया गया 1960 इस भी से आगे बढ़ें तो अगला question है कि राष्ट मंडल खेलों की सुरुआत किस साल से हुई तो ये होती है 1930 से और भारत पहली बार भाग कब लिया तो 1934 में तो इस तरह आपको question को जोड़ जोड़ के याद रखना है आप इस तरह question को बड़े ही असानी से याद रख पाएंगे अगला question कि बामबे बामबर किस अंतराष्टी क्रिकेटर का उपनाम है बामबे बामबर तो ये है सचीन तेंदुलकर और जो कि भारत के सबसे महान बले बाजों में इनकी काउंटिंग होती है आप हमें सचीन तेंदुलकर का एक दूसरा उपनाम कमेंट करके बताईए जैस हमें वही कमेंट करके बताईए अगला question है कि Canada का राश्टी खेल क्या है Canada तो इसका राश्टी खेल है आइस हांकी मतलब कि हांकी खेले जाती है और ये बर्फ के होता है बर्फ पे इसलिए इसका नाम है आइस हांकी अगला question कि cricket खेल का जनमदाता कौन सा देश है तो अगर जनमदाता की बात करें और cricket की तो ये है England देखिए भारत में आज जो cricket का स्वरूप है सबसे ज्यादा प्रसलित है लेकिन इसका जनमदाता है England और हला कि अगर राश्टी खेल की बात करें तो भारत का राश्टी खेल है हांकी और England का राश्टी खेल है cricket उसी तरह जो इसी चैनल पर उपलब्द है अगर आपने देखना चाहते हैं तो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में जाना होगा अगला कोश्चन है कि फुटबाल खेल का जनम किस देश में हुआ तो अब पूछा जा रहा है फुटबाल का तो फुटबाल भी शुरू हुआ था England से आगे ब पान तो जपान अंतराषटी क्रिकेट नहीं खेलता है आगे बने तो अगला कोश्चन है कि कुट्तों की दोड़ के लिए प्रसीद वाइट सिटी स्टेडियम कहां पर है तो यह है अगे इंग्लेंड में आगे बने तो अगला कोश्चन है कि विस्व में क्रिकेट related का मक्क जैसा कि आपने सुनाओगा कि जो मुष्लिम धर्म है जो उसमें मक्का मदिना का अपना एक अलग महत्तु हैं उसी तरह क्रिकेट का मक्का कीसे जाना जाता है तो ये है लाउर्ट्स स्टेडियम, इसे जाना जाता है क्रिकेट के मक्का के नाम से आगे बढ़े तो अगला कोश्चन है कि 5 सितंबर किस रूप में मनाया जाता है तो यहाँ पर मनाया जाता है यह सिछक दिवस के रूप में आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि Eden Garden कहाँ पर अवस्तित है Eden Garden तो यह है कुलकत्ता में कुलकत्ता यानि कि पच्छिन बंगाल उसी तरह एक और स्टेडियम का नाम हम आपको बता रहे हैं आपको बताना है कि वो कौन से स्टेट में है स्टेडियम का नाम है Green Park स्टेडियम आप हमें कमेंट करके बताईए कि यह स्टेडियम भारत के किस राज तता किस सहर में इस्तित है अगला कोश्चन कि ACI खेल पहली बार कहाँ पर आयोजित हुआ तो जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि ACI केल की स्टार्टिंग भारत से ही हुई नई दिल्ली से और भारत जब 1950 में अजाद होता है उसके एक साल बाद ही इसको सुरू कर दिया गया मतलब की 1971 में एगला कोश्चन है कि इंग्लेंड और आश्र टेलिय के पीच होने वाले टेष्ट क्रिकेट ऌकला को क्या कहते हैं तो देखिए यह सिरीज आज़ भी होती है और इसमें किवल यही दोनों देस होते हैं इंग्लेंड और आश्र डेलिया तो इन दोनों के भी जो test cricket संकला मतलब की series होती है इसको कहा जाता है S.A.J. एगला question कि अरजून पुरसकार किसलिये प्रदान किया जाता है तो देखिए अरजून पुरसकार खेल में दिया जाता है चाये वो कोई भी खेलो badmental, cricket, honking किसी भी खेल में अगर कोई भी खिलाड़ी उतकरिष्ट मतलब की बहुत अच्छा प्रदसन करता है तो उसे दिया जाता है अर्जुन पुरुसकार तो यह है खेलों में गवरों बढ़ाने के महत्पूर्ण योगदान के लिए दिया जाता है अर्जुन पुरुसकार अगला कोईश्चन है किस वर्द भारत ने उलम्पिक खेलों में हाकी का पहला सुण पदक जीता देखिए भारत पहली बार उलम्पिक खेलों में सुण पदक जीता था 1928 में और यह जो पदक आया था यह हाकी में आया था ठीक यहाँ पर यह पदक हाकी में आता है और इसके इसके बाद जाके जो भारती इसके पहले मतलब 1924 में यहां पर भारती ओलम्पिक संग बना दिया गया था चार सल पहले अगला कोश्चन है कि चाइना मैन सब्द किस खेल से संब्दित है चाइना मैन तो यह है क्रिकेट से अब आपके लिए अगला सवाल आप हमें किसी भारत क्रिकेटर का नाम बताईए जिसे चाइना मैन की उपादी मिली है अगला कोश्चन कि माई लाइफ एंड ब्यूटिफूल गेम पुछतक किस प्रसिद्ध खिलाडी ने लिखी है तो यह लिखा गया है डी नासी मेंटो के द्वारा माई लाइफ एंड ब्यूटिफूल गेम तो यह लिखा गया है डी नासी मेंटो के द्वारा अगला कोश्चन कि किस सिख खिलाडी को उडन सिख के नाम से जाना जाता है उडन सिख तो यह है महान की खिलाडी मिलखा सिंग आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि देश में सबसे ज्यादा सोना किस राजी से प्रा और देखे ओलम्पिक दरसल यह पहले भी हुआ करता था इसका कुछ दूसरा नाम था लेकिन इसको कुछ दिन के लिए बंद कर दिया गया था लेकिन जो आधनिक ओलम्पिक का सुरूप आप देखते हैं इसे दुबारा सुरूप किया गया 1896 में यूनान से और यह अभी भी क कांटिनीव है हाला कि कई बार जब भी स्यूद हुए है तो इसे बंद किया गया है लेकिन अभी भी यह कांटिनीव चल रहा है अगला कोश्चन के प्रसीद फुटवाल खिलाडी एंडेसन एथरेंस डी नासिमेंटो का संबंद किस खेल से है यह ब्राजील के है और यह ब् हुटवाल खिल के अगला कोश्चन इस खिलाडी को उडनपरी के नाम से ज scheda मरता है तो यह है पीडी उसा अगला कोश्चन के उलमपिक के प्रतीक में कुल कितने गोले होते हैं तो अभी आप हम आपको दिखा चुके है जो प्रतीक है अभी हम फिर से दिखा दे रहे हैं आ और इनका कलर आप देख सकते हैं इन्हें आप बड़े ही असानी से याद भी रख पाएंगे देखिए वह दिया गया है नीला, पीला, काला, हरा तता लाल तो यह है उलम्पिक के पांच कलर तो बस आज की इस वीडियो में इतना हैं आप इस वीडियो को जरूर लाइक करिए तता आपको बता दें कि अगर आप इसे लाइन बाई लाइन पढ़ना चाहते हैं तो आपको लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आज की इस वीडियो में इतना है इस्टेडी और जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्स झाल कि अपको बता आपको लिए एसान पाने के लिए भी जाएगा झाल को आपको लिए।